आज की हमारी दूसरी क्विज जल अवशोषण पर संबंधित है, यानी आपको इस क्विज में जल अवशोषण पर आधारित कुछ प्रश्न मिलेंगे जिनके आंसर आपको कमेंट बॉक्स में लिखने हैं। ये प्रश्न ओनली 12th level तक के लिए नहीं है, बाकी जो ऑल competitive exams हैं जैसे NEET, AIIMS, JIPMER, उनके लिए भी बहुत महत्वपूर्ण है। तो वीडियो एंड तक जरूर देखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन है, पौधों को सुगमता से उपलब्ध होने वाला जल है। ऑप्शन आपके सामने है, आपको मिलते हैं पांच सेकंड। अगर आपने चुना है ऑप्शन डी तो बिल्कुल सही है, जो केशिकीय जल होता है वही पौधों को सुगमता से उपलब्ध होता है। हमने वीडियो में पढ़ चुके हैं कि जो केशिकीय जल होता है यानी जो मृदा कणों के बीच में रुका हुआ जल होता है वही मूल रोम द्वारा सुगमता से अवशोषित किया जाता है। तो इसका आंसर होगा केशिकीय जल। क्वेश्चन नंबर सेकंड है, ब्रायोफाइटा में जल का अवशोषण किसके द्वारा होता है? ऑप्शन आपके सामने है। अगर आपने चुना है ऑप्शन ए तो बिल्कुल करेक्ट है, ब्रायोफाइटा होता है उसमें जल अवशोषण मूलाभासों द्वारा होता है। ये आपको याद रखना है कि ब्रायोफाइटा में अलग तरह से जल अवशोषण होता है मूलाभासों द्वारा। अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर थ्री है, शैवाल व कवकों में जल अवशोषण किसके द्वारा होता है? ऑप्शन आपके सामने, आपका टाइम शुरू होता है अब। अगर आपने चुना है ऑप्शन डी तो बिल्कुल करेक्ट है, यानी जो शैवाल और कवक होते हैं उनमें जल अवशोषण उनके शरीर की जो सभी कोशिकाएं होती हैं उनके द्वारा जल अवशोषण होता है। लेकिन जो सामान्यतः पौधे होते हैं उनमें क्या होता है, मूलों द्वारा होता है। अगला क्वेश्चन है, उच्च श्रेणी के पादपों में जल का अवशोषण होता है। ऑप्शन आपके सामने, आपका टाइम स्टार्ट होता है अब। अगर आपने चुना है ऑप्शन डी तो बिल्कुल करेक्ट है, यानी जो उच्च श्रेणी के पादप होते हैं उनमें मूल रोमों द्वारा जल का अवशोषण होता है। अभी आपको याद रखना है कि ब्रायोफाइटा में किसके द्वारा होता है, मूलाभासों के द्वारा, शैवाल और कवक में शरीर की सभी कोशिकाओं द्वारा और उच्च श्रेणी के पादपों में मूल रोम द्वारा। तो आपका अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर फाइव है, जड़ के तरुण भाग को कितने भागों में बांटा गया है?
अगर आपने चुना है ऑप्शन बी तो बिल्कुल करेक्ट है, यानी जो जड़ के तरुण भाग होते हैं, जहाँ से जड़ की वृद्धि होती है, उसके पाँच भाग होते हैं। उसके पाँच भाग कौन कौन से होते हैं? एक तो मूल गोप होता है, विभज्योतकी क्षेत्र होता है, दीर्घीकरण क्षेत्र होता है, परिपक्वन क्षेत्र होता है और मूल रोम वाला क्षेत्र होता है। तो अगला क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, परिपक्व क्षेत्र की कोशिकाएँ होती हैं। ऑप्शन आपके सामने है। अगर आपने ऑप्शन ए चुना है तो बिल्कुल करेक्ट है, यानी जो ए पारगम्य कोशिकाएँ होती हैं वो कौन सी होती हैं? परिपक्वन क्षेत्र की होती हैं, जहाँ की कोशिकाएँ परिपक्व हो जाती हैं, यानी स्थायी कोशिकाओं में बदल जाती हैं, उनकी कोशिकाएँ अपारगम्य होती हैं, जल के लिए अपारगम्य होती हैं। तो ये आपको याद रखना है कि जल के लिए अपारगम्य है। तो जल का अवशोषण कहाँ होता है? जो मूल रोम, रोम वाला भाग है वहां से जल का अवशोषण होता है, क्योंकि वहां की कोशिकाएं पारगम्य होती हैं। क्वेश्चन नंबर अगला है सेवन है, तरुण भाग को कौन की कौन सी कोशिकाएं अवशोषण की क्रिया में भाग नहीं लेती हैं? ऑप्शन आपके सामने है। अगर आपने चुना है ऑप्शन बी तो बिल्कुल करेक्ट है, परिपक्वन क्षेत्र। जो तरुण भाग की कोशिकाएं होती हैं उनमें जल अवशोषण केवल परिपक्वन क्षेत्र नहीं करता है, क्योंकि अभी हमने जान लिया था कि परिपक्वन क्षेत्र की कोशिकाएं कैसी होती हैं, अपारगम्य होती हैं, जल के लिए अपारगम्य होती हैं, यानी उनमें जल अवशोषण नहीं होता है। अगला क्वेश्चन है, अधिकांश पादपों में निष्क्रिय जल अवशोषण विधि द्वारा कितना जल अवशोषित कर लिया जाता है? अगर आपने चुना है ऑप्शन डी तो बिल्कुल करेक्ट है, छियानवे से अट्ठानवे परसेंट। जो अधिकांश पादप होते हैं उनमें जल अवशोषण बिना ऊर्जा खर्च किए किया जाता है, यानी निष्क्रिय जल अवशोषण विधि द्वारा छियानवे से अट्ठानवे परसेंट जल अवशोषित किया जाता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन, कुछ पादपों में सक्रिय जल अवशोषण विधि द्वारा कितना जल अवशोषित कर लिया जाता है? ऑप्शन वही है। अगर आपने चुना है ऑप्शन डी तो बिल्कुल करेक्ट है, यानी कुछ पादपों में सक्रिय जल अवशोषण पाया जाता है, यानी ऊर्जा एटीपी खर्च करके जल अवशोषित किया जाता है, वो कितना परसेंट होता है? दो से चार परसेंट। तो चलते हैं अपने लास्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर टेन है, निष्क्रिय जल अवशोषण में किसकी आवश्यकता होती है?
अगर आपने चुना है ऑप्शन बी तो बिल्कुल करेक्ट है, वाष्पोत्सर्जन के द्वारा होता है। जो निष्क्रिय जल अवशोषण जिसमें ऊर्जा की उपयोगिता या फिर आवश्यकता नहीं होती है, वो वाष्पोत्सर्जन के द्वारा होता है। जब वाष्प जल वाष्प के रूप में बनता है और पौधे में जल का अटूट संबंध पाया जाता है तो जल खिंचाव होता है, जिसके कारण जल अवशोषण होता है। वो किसके कारण होता है? वाष्पोत्सर्जन के कारण। Thanks for watching my video. Please like, share, subscribe and comment.